जमू कश्मीर में हाई अलर्ट है सुरक्षा बल की मुस्तेदी से कश्मीर घाटी के कुवाड़ा में आतंकी की गिरफतारी की जानकारी मिल पा रही है गिरफतार आतंकी का नाम शबीर एहमद बताये जा रहा है आतंकी के पास से सुरक्षा बल को चार हैंड गुरेनेड एक प पर बड़ा परदा फाशिस रिपोर्ट में देखिए हाफिज मोहम्मद साही और टेरर प्रोफेसर ये आतंकी आका भारत का दुश्मन नमबार वन है पाकिस्तान में खुलम खुला जहर उजह पाशन बांचने वाला हाफिज सहीद लाहौर की मस्जिद में बैट कर खूनी फर्मान सुनाता है हाफिज सहीद ने 26-11 जैसा टेरर अटाक को अंजाम दे कर पूरी दुनिया को देहला दिया था लेकिन हाफिज के बनाए और फैलाए आतं की संगठन लशकरे तयबा की गुंडली जैसे जैसे खुलती गए इस आतं की सरगना ने नए नाम से टेरर गुटों का नेटवर्क खड़ा कर लिया हाफिज साइद के बारूदी दिमाग की उपज है टी आरेप जिसका पूरा नाम है दा रिजिस्टेंट फ्रांट सांती का माहौल इलेक्शन से पहले बना हुआ था काफी दिनों से कोई घटना नहीं हो रही थी छोटी पोटी घटनाओं के लाबा जब इलेक्शन में बड़ चड़के लोगों ने हिस्सा लिया और वोट किया तो हमारे पड़ोसी देश की नीद हराम हो गई और जो लोग जो ग्रूप सिर्फ इस बात का एजेंडा जलाते हैं कि भारत का विरोध कैसे किया जाए या भारत में असांती कैसे पैदा की जाए तो उन लोगों की सस्टीनेंस पे खत्रा खड़ा हो गया जमू के रियासी आतंकी हमले की जिम्मेदारी लेने वाला TRF टेरर ग्रूप असल में लशकर तयबा की हाई टेक आतंकी ब्रिगेड है इस टेरर गूट को बनाने की सबसे बड़ी बजा लशकर के आका हाफे साईद को परदे की पीछे रखने की है जिसमें पाकिस्तान के कोख्यात खोक्य आईजनसी आईएसाई के जनरलों की बराबर हिस्सेदारी जब से पाकिस्तान टेरर फंडिंग को लेकर इंटरनाशनल स्टेट पर बेनकाब हुआ तब से नए नाम से आतंकी संगठनों की भरबार हो गई पाकिस्तानी से ना हाफिज साईद की सबसे बड़ी मददकार है मगर टेरर फंडिंग से हुई बदनामी को छिपाने के लिए हाफिज साईद को नया आतंकी गुट मजबूरन बनाना पड़ा और इसके बाद पाकिस्तानी मशीनरी की सरपरस्ती में हाफिज साईद ने दर स्टेंट फ्रंट 2019 में सामने आया अनुछे 370 के खात्मे के बार टी आरेफ एक आनलाइन यूनिट के रूप में शुरू हुआ टी आरेफ का टॉप कमांडर शेक सज्जाद गुल है शेक सज्जाद गुल शिर्नगर के रोजवनी कॉलिनी का रहने वाला है जिस पर जून 2018 में कश्मीरी पत्रकार शुजाद बुखारी की हत्या की साज़ेश रचने के आरोप है साल 2023 में यूए पीए कानून के तहन टी आरेफ पर बैन लगा दिया गया प्रतिबंद लगने के बाद टी आरेफ ने हिटलिस जारी कर कश्मीर घाटी में अल्व संकिकों के नरसाहार का एलान किया था और इस आतंगी संगटन ने जम्हू कश्मीर के विशेश पुलिस अज़कारियों के साथ सिख नौजवानों को भी अपना निशाना बनाने की धम की दीती टी आरेफ की तरह घाटी में कई आतंगी गुट नाम बदल कर फान उठा रहें जिसमें जम्हू कश्मीर गजनवी फोर्स और पीपल्स एंटी फासेस्ट फ्रंट के नाम सेनक हिट लिस्ट में टॉप पर है गजनवी फोर्स को जैशे मुहम्मद से फंडिंग मिलती है ये सीधे आतंगी हमला करने की बजाए सोशल प्लाटफॉर्म पर आतंगी नेरेटिव सेट करता है और लोगों को भड़काता है गजनवी फोर्स गुस पैठी आतंगियों के मददगार ओवर ग्राउंड वर्करों का नेटवर्क भी तयार करता है रियासी आतंगी हमले में इनी ओवर ग्राउंड वर्करों का पड़ा रोल माना जा रहा है मगर सुरक्षा बल की मुस्तैदी और सेना की सक्त निगरानी से आतंगी गुटों की तमाम साजेशे नाकाम हो रही है घाटी में आतंगी वारदातों में भारिक कमी प्रमान की पाकिस्तान परस दहशत गर्दों का अंत करीब है जम्ब कश्मीर में साल 2018 में 228 आतंगी वारदात अंजाम दी गई थी जबकि 2023 में सर्फ 44 आतंगी हमले हुए साल थोहजार अथाईज में सुरक्षा बल और आतंगीों के बीच जहां 118 एंकाउंटर हुए थी वहीं 2023 में सर्फ 48 मुट्धेड हुई 2018 में आतंगी हमले में जहां 55 लुगों की बौत हुई थी वहीं 2023 में ये आंकड़ा सर्फ 13 तक सिमट गया घाटी में बधर बाजी और आए दिन होने वाले बंद अनुचे 370 के खादमे के साथ ही समाप्त हो गए घाटी में लोटा यहीं अमन सुकून पाकिस्तान में बैठे आतंकी आखाओं को रास नहीं आ रहा हाली में हुए लोकसवाज चुनाव में हुई बंपर गोटिंग ने भी पाकिस्तानी सेना और उसके पालदू आतंकियों के लिए जोर का छटका साबित हुआ जम्मु कश्मीर की शांती और खुशाली आतंकियों के अंत की शुरुआत जाहिर है ऐसे में आतंकियाकाओं की फड़ फड़ाहट बढ़ गई है लेकिन भारत में घुसपैट करने वाले हर आतंकियों की जगा पहले ही तै कर दी गई है वो है जहनु जम्मु के जंगलों में च्छिप कर बैठे आतंकियों के डिथ वारंट रिलीज हुचका है झाल कर दो फिए झाल